हिस्ट्री आफ farrukhabad, अब glimpses on history 2011 से प्रतिवर्ष माघ माह में होने वाले मेला रामनगरिया कवर कर रहा है। इस दौरान हमने इसके सभी ऐतिहासिक पहलुओं पर बात की है। यह क्षेत्र अनेकों पौराणिक गाथाओं की कहानी अपने में समेटे हुए है। पवित्र गंगा नदी के किनारे ऐसे कल्पवास होते रहे हैं। महान सम्राट हर्ष के समय ऐसे घाटों का बहुत महत्व था। सम्राट हर्ष ने इलाहाबाद संगम स्थल पर महाकुंभ मेला शुरू कराया था। दूर दूर से लोग कल्पवास हेतु यहाँ आते थे। लोग भजन, कीर्तन व संगति में प्रवचन सुन आत्मशुद्धि कर अपने अच्छे भविष्य की कामना करते। 1950 से 1965 तक मेला टोका घाट पर लगता था। 1965 में लोहिया सेतु बन जाने के बाद मेला रामनगरिया नाम से घटिया घाट पर स्थानांतरित हो गया। तब से आज तक मेला रामनगरिया प्रदेश के प्रसिद्ध मेलों में से एक महत्वपूर्ण मेला माना जाता है। आसपास के ग्रामीण क्षेत्रों व शहरों से नागरिक सपरिवार यहाँ एक माह के प्रवास हेतु गंगा किनारे तंबू लगा कल्पवास करने आएंगे। एक अनुमान के अनुसार इस बार बीस हजार से भी ज्यादा लोग कल्पवास के लिए आएंगे। कम से कम पांच लाख लोग विभिन्न गंगा स्नानों में डुबकी लगाएंगे। बच्चों के मनोरंजन के लिए सकस, नौटंकी, मौत का कुआं, चरखा आदि अनेकों खेल आकर्षण का केंद्र होंगे। प्राचीन काल के हाट की तरह यहाँ ग्रामीण बाजार भी लगेगा, जिसमें हर धर्म के लोग अपनी दुकानें लगाएंगे। ये वह जगह है जहां farrukhabad के आसपास जिलों के देहाती क्षेत्र के लोग आते हैं, एक दूसरे से कनेक्ट करते हैं, farrukhabad की पापड़ी व भुने आलू का मजा लेते हैं। रात में सांस्कृतिक कार्यक्रम होंगे। अखिल भारतीय कवि सम्मेलन व मुशायरा भी होगा। कुंभ की तरह यहाँ भी साधु संत अपने अपने अखाड़ों के साथ आएंगे। पंडालों में धार्मिक प्रवचन सुन श्रोता भाव विभोर हो जाएंगे। स्वयं सेवी संस्थाएं गंगा सफाई अभियान में जुटी दिखाई देंगी। कल्पवासियों के लिए सरकारी इलाज की फ्री व्यवस्था के साथ सरकारी राशन की दुकानों पर अनाज आदि बांटने की समुचित व्यवस्था भी होगी। प्राचीन काल में यहाँ बालू की घाटियां थीं, जिसकी वजह से इसे घटिया घाट नाम से जाना जाता था। लेकिन स्वच्छ गंगा अभियान के तले इसका नाम पांचाल घाट कर दिया गया। अब हमारे सांसद व विधायक मुख्यमंत्री योगी जी से जिले का नाम बदलकर पांचाल नगर रखे जाने की सिफारिश कर चुके हैं। पांचाल नगर ही क्यों, draupadi nagar क्यों नहीं? हमारे देश में शहरों का नाम नारियों के नाम पर क्यों नहीं हो सकता? कुछ लोगों की मांग है कि farrukhabad के हर गली मोहल्ले का नाम बदल किया जाए, ताकि संपूर्ण राम राज्य स्थापित किया जा सके। ऐसा करने पर संपूर्ण सरकारी संरक्षण की स्थिति में मेला रामनगरिया draupadi nagar की सांस्कृतिक धरोहर साबित हो सकता है। हैश।